तो एक स्कीम आई है जिसका नाम है अग्निपथ। क्या ये वाकई ही इन दंगों का कारण है? क्या इसको लेकर दंगे होने चाहिए? इसको लेकर युवा सड़कों पर आने चाहिए? मेरे साथ में मौजूद हैं चर्चा के लिए सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं जिनका नाम है B S Rana ji. B S Rana ji, कैसे देखते हैं आप इन सब लोगों को जिस तरह से युवा लगातार आगजनी कर रहे हैं, ट्रेनों को फूंक रहे हैं? क्या ये जो आ, स्कीम है, क्या ये कारण हो सकता है इन सब चीज़ों का?
ऐसा है जी, ये जो स्कीम है बहुत अच्छी स्कीम है, लेकिन अपोजिशन वालों को कोई ना कोई बहाना चाहिए गवर्नमेंट के खिलाफ आंदोलन करने के लिए, लोगों को भड़काने के लिए। ये कोचिंग सेंटर और अपोजिशन का मिला जुला खेल है और उन्होंने लोगों को मिसगाइड करके इस तरीके के आगजनी और वायलेंस जो है करवाई है। वैसे मैं आपको बताऊं, ये बहुत अच्छी स्कीम है। एक युवक जो है वो टेंथ के बाद इसमें जा सकता है। अगर टेंथ के बाद वो इंटर करता है और ग्रेजुएट करता है तो पाँच साल लगते हैं, और ग्रेजुएशन करने के बाद फिर वो सड़कों के ऊपर खाली घूमता है, उसके हाथ में कुछ नहीं है, फिर उसके हाथ में एक खाली झुंझुना है। और आप देखिए कितने लोग ग्रेजुएशन कोई पूछता ही नहीं है। आज वो आदमी टेंथ के बाद जा रहा है, चार साल उसको ट्रेनिंग दी जा रही है, गवर्नमेंट सारा उसका खर्चा कर रही है, और उस खर्चे होने के बावजूद जब वो वहाँ से आएगा तो करीब पंद्रह लाख रुपए उसकी जेब में होंगे, उनसे वो अपना बिजनेस भी कर सकता है। और जो और दूसरे पैरामिलिट्री फोर्सेज हैं, जो गवर्नमेंट के दूसरे निकाय हैं, उनमें भी वो सर्विस कर सकता है। तो इससे अच्छी स्कीम कुछ हो ही नहीं सकती। लेकिन ये स्कीम को गलत दिखाने वाले वो सब वो लोग हैं जो कि मोदी विरोधी आदमी हैं, जो ये चाहते हैं कि गवर्नमेंट को बदनाम किया जाए और मोदी जी को ना लाया जाए। इस स्कीम से अच्छी युवाओं के लिए कोई स्कीम हो ही नहीं सकती।
लेकिन युवा तो लगातार ये कह रहे हैं ना कि सिर्फ चार साल, चार साल बाद क्या करेगा युवा?
चार साल बाद ये गवर्नमेंट की पॉलिसी है कि ये कोई ज़बरदस्ती गवर्नमेंट तो करवा नहीं रही है। भाई जिस लोगों को ये नौकरी पसंद है वो उसमें जाएं और जिनको पसंद है वो ना जाएं। कोई ज़बरदस्ती कोई है, कोई दूसरी नौकरी करें फिर जहां उन्हें पसंद हो। गवर्नमेंट को ज़बरदस्ती कोई कर रही है कि साहब आप इसी यही यही नौकरी करो।
लेकिन वो तो लगातार ये कह रहे हैं ना कि हम इतने दिनों से तैयारी कर रहे हैं, हमारी एज निकलने को है, पहले तो भर्ती ही लेट आई, आई तो फिर ऐसी स्कीम आई जो सिर्फ चार साल तक।
ऐसा है जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन है उन सब में सालों की तैयारी होती है। आई ए एस, पी सी एस है और दूसरे एग्जामिनेशन है, उसमें लोग बात आठ आठ दस दस साल तक तैयारी करते हैं। तो इसका मतलब ये कोई है कि उन सबको नौकरी मिल जाएगी? भाई जो कंपटीशन में आएगा उसको नौकरी मिलेगी, जो नहीं आएगा उसको नौकरी नहीं मिलेगी।
तो लगातार जिस तरह से आगजनी हो रही है, ट्रेनों को फूका जा रहा है, तो क्या कारण मानते हैं आप? कौन लोग हैं वो? क्या वो वाकई में वो युवा हैं जिनको नौकरी चाहिए?
वो वो युवा नहीं है जिनको नौकरी चाहिए, वो वो लोग हैं जो कि कोचिंग सेंटर के भेजे हुए बदमाश हैं, गुंडे हैं, और जो अपोजिट पार्टी हैं उनके उकसाए हुए लोग हैं। अपोजिट पार्टी के लोगों का भी वो शामिल हैं, वो लोग कर रहे हैं, जिसे अपने कैरियर का खिलाफ जिसे अपने कैरियर का बनाना है, जो सिंसियर है अपने कैरियर के प्रति, वो कोई भी स्टूडेंट ये काम कर ही नहीं सकता। देश प्रेमी आदमी ये लड़का या आदमी कोई ये मतलब ऐसा गलत काम कैसे कर सकता है? आप बताइए मेरे को बात। ये सब वो लोग हैं जो कि भाड़े वाले हैं, गुंडे हैं, बदमाश हैं और अपोजिशन पार्टी वाले के द्वारा स्पॉन्सर्ड लोग हैं।
देखिए, आप एक एडवोकेट है, सुप्रीम कोर्ट से हैं, तो इन लोगों के ऊपर क्या किस तरीके की कार्रवाई होनी चाहिए जो इस तरीके का वायलेंस भड़काते हैं, जिस तरीके के दंगे भड़काते हैं?
ये हमारे जो मीटिंग थी डिफेंस के लोगों ने की थी, तीनों के अंगों ने, उन्होंने भी ये बात कह दी कि अगर कोई लड़का आता है और उसके खिलाफ ये सबूत मिलता है तो उसको जो है भर्ती में नहीं लिया जाएगा। ऐसे लोगों के खिलाफ वही कानून, वही कार्रवाई करनी चाहिए जो कानून के अंतर्गत है और जो होनी चाहिए। इन सब लोगों को आईपीसी के अंदर जो है, इंडियन पेनल कोड के अंदर सज़ा मिलनी चाहिए।
आ, कोई ऐसी बातें इसके अंदर जो ये कानून है अग्निपथ, विपक्ष पार्टी कह रही है इसका नाम ही अग्निपथ रख दिया, agniveer उनको कहा जा रहा है, क्या वो वाकई आगे जाके कामयाब हो, हो पाएंगे? और क्या इसमें ऐसी क्या प्राथमिकता, क्या ऐसी चीज़ें हैं जिसको लेकर युवा इसको आ, इसको फॉलो करे?
ये बिल्कुल कामयाब होंगे। चार साल में हमारे एक डिसिप्लिन फोर्स निकल के आएगी। जो लोग चार साल की ट्रेनिंग करके आएंगे वो बहुत डिसिप्लिन लोग होंगे। हमारे देश की उन्नति में भागीदारी उनको, उनकी होगी और वो ऑर्डर में रहना सिखाएंगे और दूसरों को भी सिखाएंगे कि आप इस तरीके से जो है रहिए, इस तरीके से आप देश की तरक्की कर सकते हैं। और वो जो गुंडे बदमाश हैं, बदमाशी की बातें हैं, जो दूसरी बातें हैं, उनके ऊपर रोक लगेगी।
वो कह रहे हैं ना पेंशन है ना कुछ ऐसी आगे के लिए कुछ प्रोटेक्शन है इस तरीके की कि अगर उनको नौकरी ना मिली बाय चांस, कोई बीएसएफ जैसे तीन फोर्सेस की बात हुई है, अगर उनमें किसी में भी नौकरी ना पा पाए तो वो तो बेरोजगार हो जाएंगे।
आप ये देखिए कि बेरोजगार चार साल के अंदर उनके कौन सा रोजगार मिल जाएगा। मानिए वो अग्निपथ में नहीं जाते, वो जो है बीए करते हैं, तब उनके पास कुछ भी नहीं होगा। आज वो अगर अग्निपथ में सिलेक्शन हो, उन, उनका होता है तो उनमें नौकरी में भी उन्हें प्राथमिकता दी जाएगी। पंद्रह लाख रुपए उनके पास होंगे, वो उससे कोई भी अपना रोजगार मतलब चला सकते हैं। पंद्रह लाख रुपए कुछ छोटी रकम नहीं है, पंद्रह लाख रुपए अच्छी खासी एक रकम है युवाओं को अपने पैरों पे खड़ा करने के लिए जो उन्हें गवर्नमेंट दे रही है। तो ये मैं समझता हूँ कि बहुत अच्छी स्कीम है और इससे अच्छी स्कीम कोई नहीं हो सकती है। लेकिन अपोजिशन वालों की ये बात समझ में नहीं आएगी, उनको तो सिर्फ मोदी के खिलाफ लोगों को भड़काना है और आंदोलन करवाना है और हमारे प्राइम मिनिस्टर की इमेज ख़राब करनी है।
तो लगातार जैसे जो कृषि कानून थे उनको वापस लिया गया था, लगातार protest चला था, अब दोबारा फिर राकेश टिकैत जो है वो भी इस, इसका समर्थन कर रहे हैं कि यह अग्निपथ जो है ये बहुत बेकार स्कीम है, उसको लेकर क्या कहेंगे आप?
सर, राकेश टिकैत को जो एबीसीडी पता है कि क्या होता है क्या नहीं होता है। राकेश टिकैत को तो अपनी नेतागिरी चमकाने से मतलब है, वो अपनी नेतागिरी चमका रहे हैं। बाकी राकेश टिकैत का इस स्कीम से किसी को कोई मतलब नहीं है। और मैंने आपको पहले भी बताया भाई, ये गवर्नमेंट ने स्कीम निकाली है, हर एक जो है स्कीम आती है, जो एम्प्लॉयमेंट निकलते हैं, प्राइवेट नौकरियाँ हों या गवर्नमेंट की नौकरियाँ हों। भाई आपकी पसंद है आप करो, आपकी पसंद है आप मत करो, आपको कोई ज़बरदस्ती कोई कर रहा है कि आप इस स्कीम में नहीं आओ, जहाँ अगर आपको नहीं पसंद आती आप मत आओ इस स्कीम के अंदर, क्यों आ रहे हो आप?
सर लगातार युवा जो है उन्होंने अपने आप को फांसी पर लटका लिया। जब से ये स्कीम आई, सुना कि इस तरीके की चार साल की इसमें एज लिमिट है, तो उस उनको कैसे देखते हैं, क्या उनको ऐसा करना चाहिए था?
सर कितने युवा लटक गए, मुझे लिस्ट तो बता दो उसकी। या आप भी सुनी सुनाई बातें कर रहे हो कि साहब युवा लटक गए, ये लटक गए, वो कोई नहीं लटका, कुछ नहीं हुआ, सब बिल्कुल ठीक है। हमारे युवा इतने बेवकूफ़ नहीं है जो लटक जाएंगे।
नहीं, लगातार खबरें आ रही थी और एक तरीके से अनुमान लगाया जा रहा था कि 40 से 45 जो युवा है वो फांसी पर लटके हैं।
वो सर बिल्कुल गलत है। अगर पैंतालीस युवा लटके लटके हैं तो उनकी लिस्ट दें कि कौन से युवा लटके हैं। अब ऐसे कोई है कि आप चंडू खाने की छोड़ते रहो साहब, ये लटका है वो लटका है, गवर्नमेंट को आप बदनाम करते रहो। कोई युवा नहीं लटका है, कुछ नहीं हुआ है, सब बिल्कुल ठीक चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है।
तो आपके हिसाब से ये जो अग्निपथ जो है वो बिल्कुल सही है और युवाओं के लिए रोज़गार का एक साधन है।
बहुत अच्छी स्कीम है, इससे बढ़िया स्कीम हो नहीं सकती। मैंने आपको बताया कि टेंथ पास करने के बाद यदि कोई लड़का इंटर करता है या बीए करता है तो उसके बाद भी वो खाली है, सड़क के ऊपर नौकरी के लिए घूम रहा है। इसमें उसको जो है दस हाई स्कूल करने के बाद ही नौकरी मिल रही है और पंद्रह लाख रुपए मिल रहे हैं और साथ में दूसरी सर्विसेज के अंदर उसका रिजर्वेशन हो रहा है। तो अच्छी इससे अच्छी स्कीम और क्या होगी। और आपको मैं आज ये बात बता दूं, जिस दिन ये स्कीम डिक्लेयर हो चुकी है, जिस दिन इसके फॉर्म भरे जाएंगे उस दिन जो है इतनी लंबी लाइन होगी कि आपको गिनना मुश्किल हो जाएगा आने वालों की इसके अंदर।
तो कुल मिलाकर ये अच्छी स्कीम है।
बहुत अच्छी स्कीम है, बहुत अच्छी स्कीम है। मोदी साहब और हमारी जो हमारी जो सरकार है वो बहुत अच्छी स्कीम लाई है और इससे देश में डिसिप्लिन बढ़ेगा, इससे इसमें देश के अंदर जो है एक हमें एक कैडर मिलेगा जो बहुत अच्छा कैडर होगा, जिसके अंदर देशभक्ति की भावना होगी।
तो ये मेरे साथ थे राणा जी जो सुप्रीम कोर्ट में वकील है। इन्होंने बताया कि ये स्कीम जो है वो बहुत ही कारगर है। इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही।